Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with Ashok. Friends, आज हम BANK PROMOTION EXAM में EDUCATION LOAN से रिलेटेड ही एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है VIDYA LAKSHMI PORTAL। ठीक है, तो हमें VIDYA LAKSHMI PORTAL के बारे में जानना है। एग्जाम में कई बार एक लाइन का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि VIDYA LAKSHMI PORTAL जो है ये किसके बारे में है, तो ध्यान रखिएगा EDUCATION LOAN के बारे में है। एक स्टूडेंट मैक्सिमम कितने बैंकों के लिए अप्लाई कर सकता है VIDYA LAKSHMI PORTAL के लिए, तो मैक्सिमम तीन बैंकों के लिए अप्लाई कर सकता है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो आइए थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं VIDYA LAKSHMI PORTAL के बारे में। We will know about all about VIDYA LAKSHMI PORTAL। इसे VIDYA LAKSHMI PORTAL BLP भी कहते हैं फ्रेंड्स। ओके, आप platform to apply for EDUCATION LOAN, तो ये एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आप EDUCATION LOAN के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, VIDYA LAKSHMI PORTAL provide single window for student to access information and make application for EDUCATION LOAN provided by banks and government scholarship. तो VIDYA LAKSHMI PORTAL जो है फ्रेंड्स वो एक सिंगल विंडो है, यानी एक ही जगह पर स्टूडेंट सारी जानकारी इकट्ठा कर सकता है और अपने EDUCATION LOAN के लिए अप्लाई भी कर सकता है डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स में, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो स्कॉलरशिप है उसके बारे में भी इस पोर्टल पर जानकारी मिल जाती है। तो आईबीए वर्किंग ग्रुप की रिकमेंडेशन, जो EDUCATION LOAN पर आईबीए वर्किंग ग्रुप था, इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन का जो वर्किंग ग्रुप था, उन्होंने EDUCATION LOAN पर जो रिकमेंडेशन दी उसके हिसाब से एनएसडीएल है ना, ई गवर्नेंस ने जो है एक पोर्टल डेवलप किया जिसका नाम विद्या लक्ष्मी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म रखा गया, VIDYA LAKSHMI PORTAL कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, इसे एनएसडीएल ई गवर्नेंस ने डेवलप किया था और रिकमेंडेशन किसकी थी, आईबीए की वर्किंग ग्रुप की रिकमेंडेशन थी। ठीक है, अब विद्या लक्ष्मी जो पोर्टल है उसकी क्या खासियत है, तो विद्या लक्ष्मी जो पोर्टल है उसके फॉलोइंग फीचर्स हैं। एक तो ये information about EDUCATION LOAN scheme of banks, जो बैंक की EDUCATION LOAN स्कीम है उसके बारे में जानकारी मिल जाती है। उसके बाद में common EDUCATION LOAN application form for student, तो यहाँ पर एक common EDUCATION LOAN application form होता है जिसको स्टूडेंट भरे और सभी बैंकों में अप्लाई कर सकता है। Apply to multiple banks for EDUCATION LOAN, आप मल्टीपल बैंकों में EDUCATION LOAN के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Facility for bank to download student loan application, बैंकों के लिए सुविधा ये है कि वो स्टूडेंट के जो लोन एप्लीकेशन है उनको डाउनलोड कर सकते हैं, उन्हें प्रोसेस कर सकते हैं। Facility for bank to upload loan processing status, साथ ही साथ बैंक चाहें बैंक चाहें या ना चाहें उनको करना ही होगा। लोन का प्रोसेसिंग स्टेटस उन्होंने एक्सेप्ट किया, रिजेक्ट किया, प्रोसेस करें जो भी है उसको उन्हें अपडेट करना चाह पड़ता है। उसके बाद में facility for student to email grievance query relating to EDUCATION LOAN, इसके अलावा आप जो है अपनी जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं, ग्रेवियंस है जो आपके, या कोई क्वेरी है उसके लिए आप ईमेल कर सकते हैं EDUCATION LOAN के बारे में जानकारी लेने के लिए बैंक को। ओके, तो इतनी सारे ये सारे इसके जो है फ्रेंड्स फीचर्स हो गए VIDYA LAKSHMI PORTAL के। As per direction issued by Ministry of Finance, all EDUCATION LOAN proposals should be compulsorily routed through VIDYA LAKSHMI PORTAL only. तो ध्यान रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का जो डिसीजन आया हुआ है उसके हिसाब से जितने भी EDUCATION LOAN हैं उन्हें VIDYA LAKSHMI PORTAL के थ्रू ही आना चाहिए, उनको राउट किया जाएगा। कहने मतलब अगर आपका कोई स्टूडेंट आता है वो EDUCATION LOAN चाहता है तो आप उसको ये कह सकते हैं कि आप VIDYA LAKSHMI PORTAL पर अप्लाई कर दीजिए, हम आपका लोन वहीं से देख करके प्रोसेस कर देंगे। अब उससे क्या होगा कि आप एक बार स्टूडेंट ने अगर जो है एक बार स्टूडेंट ने वहाँ पर अप्लाई कर दिया ना, तो उससे क्या होगा कि, अ, ऑनलाइन एप्लीकेशन को ट्रैक किया सकेगा और no application should be pending for more than seven days in portal. तो यहाँ पर गाइडलाइन ये है कि सात दिन से ज़्यादा कोई भी जो है एप्लीकेशन पेंडिंग नहीं रहना चाहिए पोर्टल पर, सात दिन के अंदर अंदर उसको आपको प्रोसेस करना होता है। तो यही सारी, अब देखिए इससे बेनिफिट हुआ ना स्टूडेंट को, तो इसीलिए गाइडलाइन लाई गई है। Common EDUCATION LOAN application form C E L A F, common EDUCATION LOAN application form होता है जिसको भर करके स्टूडेंट है ना, the common EDUCATION LOAN application form is the single form which student can fill to apply for EDUCATION LOAN to multiple banks and scheme. ठीक है, तो इस, इस फॉर्म को भर करके, एक सिंगल फॉर्म होता है, इसको भर करके स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है EDUCATION LOAN के लिए मल्टीपल बैंक्स और मल्टीपल स्कीम्स में। C E L A F common EDUCATION LOAN application form is applicable, uh, is application form prescribed by Indian Banks Association, ध्यान रखिएगा। तो ये जो आई बी ए द्वारा ये जो है एप्लीकेशन प्रिस्क्राइब किया गया है और इसे सभी बैंकों द्वारा एक्सेप्ट किया जाता है। All banks do accept it. Okay, I student can apply maximum three banks through VIDYA LAKSHMI PORTAL using C E L A F. तो सी ई एल ए एफ का फुल फॉर्म ध्यान रखेंगे और मैक्सिमम तीन बैंकों के लिए अप्लाई कर सकता है कोई भी स्टूडेंट VIDYA LAKSHMI PORTAL से, तो उसको चूज करना होगा कि कौन सा वो पसंद करता है। तो क्लियर हो गया फ्रेंड VIDYA LAKSHMI PORTAL के बारे में, आई होप। तो VIDYA LAKSHMI PORTAL जो है आपका, पहली बात ये एक प्लेटफॉर्म है जहां पर EDUCATION LOAN के लिए स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है। VIDYA LAKSHMI PORTAL single window है जहां पर स्टूडेंट को सारी जानकारी जो है मिल जाती है EDUCATION LOAN के बारे में, गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप के बारे में, और साथ ही साथ वो अप्लाई कर सकता है अपने किसी भी बैंक में लोन के लिए, EDUCATION LOAN के लिए। तो बेस्ड ऑन जो I B A Indian Banks Association का जो वर्किंग ग्रुप था, उन्होंने जो रिकमेंडेशन दी उसके हिसाब से N S D L e governance ने एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया जिसका नाम विद्या लक्ष्मी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म रखा गया, जिसे VIDYA LAKSHMI PORTAL भी कहा जाता है। तो इस पोर्टल की क्या-क्या खासियत है, एक तो इसमें EDUCATION LOAN के बारे में जानकारी मिल जाती है सभी बैंकों की। दूसरा, इसमें common EDUCATION LOAN application form होता है जिसको भर करके और सभी बैंक उसे एक्सेप्ट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं किसी भी बैंक को उस एप्लीकेशन फॉर्म से आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में मल्टीपल बैंकों में, मैक्सिमम तीन बैंकों में ऐसे किया सकता है, तो मल्टीपल बैंकों में आप EDUCATION LOAN के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से, अ, लो, बैंक जो है जो स्टूडेंट का लोन एप्लीकेशन फॉर्म है उसे डाउनलोड कर सकता है, ये भी फीचर है। उसके बाद में साथ ही साथ लोन किस स्थिति में जो उसका लोन एप्लीकेशन फॉर्म है वो प्रोसेस हुआ या नहीं हुआ, उसका स्टेटस भी बैंक अपलोड कर सकता है VIDYA LAKSHMI PORTAL पर ही। ठीक है, साथ ही साथ स्टूडेंट को फैसिलिटी मिलती है कि वो अपना ग्रेवियंसेस, जो भी क्वेरीज हैं, जो भी उनकी दुख तकलीफ परेशानियां हैं उसको ईमेल के थ्रू बैंक से टेकअप कर सकते हैं। अब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के जो डायरेक्शंस हैं उसके हिसाब से जो भी EDUCATION LOAN है सभी के सभी जो है VIDYA LAKSHMI PORTAL के थ्रू ही आने चाहिए और कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म सात दिन से ज़्यादा पेंडिंग नहीं रहना चाहिए VIDYA LAKSHMI PORTAL पर। ध्यान रखिएगा, सात दिन से ज़्यादा पेंडिंग नहीं रख सकते हैं। उसके बाद में फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, C E L A F common EDUCATION LOAN application form होता है। इस फॉर्म को भर करके जो है स्टूडेंट मल्टीपल बैंकों में अप्लाई कर सकता है, ठीक है। और इसे प्रिस्क्राइब किया था, यानी कि ये जो लोन का फॉर्मेट है, common EDUCATION LOAN application form का जो फॉर्मेट है उसे आईबीए ने प्रिस्क्राइब किया है, इंडियन बैंक एसोसिएशन ने किया हुआ है और ये सभी बैंकों द्वारा एक्सेप्टेबल होता है। और एक स्टूडेंट जो है VIDYA LAKSHMI PORTAL पर C E L A F form को भरते हुए मैक्सिमम तीन बैंकों में अप्लाई कर सकता है। तो VIDYA LAKSHMI PORTAL से मैक्सिमम आप तीन बैंकों में अप्लाई कर सकते हैं एक समय पर। वो आप अपनी चॉइस के हिसाब से जो बैंक आपको प्रेफरेबल हो उसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है friend. Thank you so much.